2BHK 63 गच 63 गच 63 गच 2BHK 63 गच विद लिफ्ट एंड कार पार्किंग विद रूफ थर्ड फ्लोर विद रूफ दिखाते हैं आपको कि यह देखे इसीज़ग चार पार्किंग एडिया और यह स्पेस है इदर चलते हैं अभी आपको दिखाते हैं इसकी लिफ्ट ये इसकी लिफ्टाइब और कि यहां से स्टस चारियों ऊपर यह आपका मोटर्स कफिराप जेन स्टसाइद अबर कर आपका पता का बड़ी बहुत प्यारी लिफ्ट है वैसी है जालो गाइस फ्लाइट के अंटरी करते हैं टू बीएच के साठ गज ओन पेपर तरेशट से चोशक गज के आसपास बैठे गाई विद लिफ्ट अं कार पार्किंग विद रूफ यह देखे इसका कितना प्यारा डॉर है इतना प्यारा डिजाइन है इस टॉर का बहुत स्यांदर फ्लाइट है है हैंडल की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है यहां से जब हम एंटरी करते हैं आपके बाजू में लिफ्ट ठीक है जी स्टेर्स इधर हैं यह स्टेर्स जाली है और यह हम घुशते ही इसका ड्रॉइंग हॉल इधर की तरफ में अगर हम बात करें यह इसका ड्रॉइंग हॉल यह यह देखें कितना प्यारा इसमें फॉल सीरिंग का डिजाइन है यह जो ब्लू कर र का जो डिजाइन है सेम यहां पे जलता है बहुत प्यारा एफेक्ट है इन दोनों उस वाले में भी और इसमें भी अभी बंद है और यह देखिए कितना प्यारा वोल पेपर लगा हुआ है आपका एक तरह से डाइमंड कट टाइप का सा है कुछ इस टाइप का डिजाइन है यह और यह इसका होल आ जाता है इसको हम ड्राइग होल बॉल सकते हैं आपका और इस ड्राइंग होल के साथ में ही आपको एक इसमें टीवी यूनिट मिलता है जो आप देखिए इस टाइप का टीवी यूनिट है यह है इसका ड्राइंग होल अच्छा खासा स्पेस है ड्राइंग होल के अंदर और यह वाल पेपर है इस टाइप किसके अंदर क्वालिटी है जो आप देख सकते हो बिलकुल संदिक कुछ ट्राइंगल टाइप कुछ डाइमंड का टाइप इस टाइप का सा डिजाइन है और इसके साथ में होल के साथ में अभी हम आपको दिखाते हैं यह इसका अंदर का डोर का थोड़ा सा डिजाइन है इसके साथ में जो अटेज य और यह वोश्रूम और वहां पर वेंटिलीशन परपस है और यह आपका इधर शावर तो एक अच्छा काशा वोश्रूम बहुत बढ़िया आप देख सकते हैं इसके डूर की क्वालिटी है वोश्रूम की यह तरह से कॉमन वोश्रूम है जो आपके होल को और इस रूम को दोन परपसे यूज कर सकते हैं और यह इसका बैक साइड का रूम इस रूम में देखिया आप कितना प्यारा फॉल सिरिंग का डिसाइन और यह इस रूम में कबड बनी हुई है यह फ्लैट में आपको बता दो टूग एच के है साट का जोन पेपर और यह यहां पे साफ्ट इस रूम का साइज भी अच्छा है मार्बल निचे लगा हुआ है विद लिफ्ट है कार पार्किंग है यह देखिये कितनी प्यारी फॉल सिरिंग है इसकी और यह इसमें टेक्स्चर वर्क हुआ है यहां पे इस नॉट वाल पेपर टेक्च्चर वर्क है वाल के उपर अगर हम कबट को अंदर से दिखाएं आपको तो इस कबट को काफी अच्छा स्पेस है कबट का यह आप देखिये काफी अच्छा स्पेस है और अच्छी क्वालिटी की संमाई का यूज की हुई है यह देखे कितना प्यारा डिजाइन है इसका वूट टच है पूरा और यह इसका डॉर अब हम चलते हैं आगे की तरफ तो यहां पर आपकी आ जाती है किचन के अंदर बहुत सारी ड्रावाज है यह लैडर रखी हुए थोड़ा सा व्यू को खराब कर रही है देखे किचन के अंदर भी फोल सिलिंग और एलेडी वर्क और इतनी प्यारी किचन है बहु कर देख सकते हो कितना प्यारा है डिजाइन बहुत प्यारा है चिमनी विबनी का स्पेस छोड़ा हुआ है पूरा टैप्स अगरा लगे हुए है यह देके अच्छी क्वालिटी के टैप्स यूज हैं यहांपे पूरा स्वीच इस बगजरा दे रखे हैं यहां पर भी स्वी इसमें वाव शूबर यहा इसमें वाव शूबर यह वाव शूबर यह वैल फ़निश्ट किचन सी बहुत प्यार डिजाइन कबट के अंदर वाव इसकीश रवार में इस टाइब की जबी कुछन किसी ही फ्लोर में बनी है वैड इसकी ड्रावाज है काफी सारी ड्रावज हो इसमें नीचे और प्रे जब कोईनल गॉल्स ना वी जबाव है इसकीशन में इतना समान आशकता है जैसे एक Sogas का 3 Plus का सब्स होता है उसमें भी इतनी बड़ी किशन नहीं होती है तो उतना ही समान आएगा इसके अंदर भी तो बहुत प्यारी किशन बना रखी है एक प्यारा वेंटिलेशन है बालकनी की तरफ अब चलते हैं इसके 2nd रूम की तरफ इसमें भी देखे कितना प्यारा टेक्श्चर डिजाइन है और यहां पे फॉल सिलिंग वार्क इसमें आपका एक तरह से ट्रिपल एलेडी को घुमा रखा है एक तो कोप लाइट में है दूसरा राउंड सर्कल के आउटर में है और एक इसके इनर सर्कल में जो यलो कलर है और दो कलर आपके इसके ब्लू कलर बाहर के तरफ में है इसमें भी एलेडी डिजाइन्स है एलेडी लाइट्स बगरा सब लगी हुई है इस रूम के अंदर भी आपको एक टीवी यूनिट मिलती है इस रूम अच्छा खासा स्पेस बहुत बढ़िया प्रोपर्टी है यह और इस रूम के साथ में अटेच में वोल हैंगिंग सीट के साथ में यह वाश्रूम है बहुत प्यारी चीज लगी हुई है टैब्स वगरा टाइल्स का डिजाइन क्वालिटी बिल्कुल बैस्ट वाई यह शावा आपके सब ओप्शन दिये हुए हैं गीजर वगरा के बाकी फ्लाशिंग सिस्टम है यह देखिए सो दिस इस आपका एसस का फिटिंग से नीचे और यह देख रहे हैं यह इसकी बालकनी है सेक्टर 24 के बिल्कुल साथ में दीप व्यार रोइनी सेक्टर 24 के अंदर इस बाहर भी ग्रेनाइट लगा हुआ है बालकनी को जो एक्स्टेंड़ स्पेस करके दिखाया हुआ है देखिया और यह टाइल वर्क एसी की पूरी फिटिंग्स यहां पे भी यहां पे भी हॉल के लिए भी किचन के तरफ से दूसरे रूम के तरफ से घून के आ रहे हैं इस यह लिए वेरी नाइस फ्लैट और देखिये सामने है सेक्टर 24 की रोड बीच में और वहां पे उधर पार्क वोकिन के उपर पार्क है बिल्डिंग बिल्कुल कॉर्नर के उपर है आप देख सकते हैं और बहुत प्यारी लोकेशन है बीस फिट का रोड है इसके सामने का कॉर्नर वाला भी बीस फिट का है तो यह रोड भी छोटी रोड नहीं है अगर मैं गरी दिखा हूँ आपको यह देखिए इस प्रोपर्टी को अगर आपको बाए करना है यह प्रोपर्टी आज की डेट में 38 लेक रुपीज की डिमाड में है विद रूफ जादा इसके अंदर मार्जिन्स नहीं है तो जिसको भी बाए करना है जन्दी से आप आईए और यह प्रोपर्टी बाए कर लेजे इस डिय को रूफ दिखाता हूँ जो इसकी रूफ है किस टाइप की है ठीक है फोड़ चरिकर ओवर विई इस टाइप से अब ही हम चलते हैं शट के आद चलते हैं चलते च पर और इसकी हम रूफ दिखाते हैं आपको सिर्व इसमें दो ही रूफ है एक यह इदर बड़ी रूफ है बड़े वाले टके लिए और यहां इस वाले फ्लैट के लिए टू प्लस के लिए उदर वाली थिनी प्लस के लिए थी और ये इसकी रूफ है देखे इस पर भी कोटा स्टोन लगा हुआ है और ये देखे कितनी प्यारी रूफ है इसकी पूरा लिफ्ट विफ्ट सब साइड में टैंक वैंक सब उपर है अच्छी खासी छत है सेपरेट छत है और ये स्वारा सामने 24 है पूरा सेक्टर 24 वहाँ पार्क है ये बीच में रोड है देख सकते हैं आप गाड़ियां वाड़ियां आ जा रही है गाइज लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूला प्रोपटी बहुत अच्छी है ये बहुत प्यारी इसके साइड की प्रोपटी है ये 110 गज के आसपास बैट रहा है ये तो ये बहुत प्यारी प्रोपटी है और आईए आपको विजिट कराते हैं नम्मर आपको मिल जाए thank you so much for watching the video